सिंपल सी ट्रिक से बनाए foldable travel bag like storage bag. Hello guys, welcome back to my channel dear mom bags. Guys एक बार फिर से आपके लिए बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेकर आई हूँ और ऐसी वीडियो लेकर आई हूँ कि सिंपल सी ट्रिक से हम ट्रैवल बैग बनाएंगे और फोल्डेबल ट्रैवल बैग बनाएंगे कि हम उसको जब हम सफ़र में जाते हैं तो उसको फोल्ड करके अपने बैग में रख लें और फिर अगर हमारे पास सामान ज़्यादा हो जाए तो निकालें और उसमें भर करके हम travel की तरह उसे यूज़ कर लें। और घर में हम उसको travel के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और storage bag की तरह भी यूज़ कर सकते हैं गाइज़। तो आइए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले गाइज़ अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़, क्योंकि मैं आपके लिए आसान से आसान बैग बनाने की वीडियोज़ ही अपने चैनल पर अपलोड करती हूँ। तो आइए वीडियो शुरू करेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने ये कपड़ा लिया है और ये कपड़ा पर्दे का कपड़ा है। चाहे तो आप नया खरीद लें, चाहे तो आपके पास जो वेस्ट कर्टन पड़े होते हैं आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं दूसरा भी मैंने पर्दे का लिया है कपड़ा। तो इसमें थोड़ा मैं जोड़ लगा लूँगी क्योंकि मैं ख़रीद के लाई हूँ, ठीक है। तो मैंने उससे कुछ और भी बनाया था तो उसमें थोड़ा सा बराबर करना है दोनों पीसेस को, ठीक है। तो जोड़ लगा करके बराबर कर लूँगी। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने एक पीस ले लिया है और इसकी सबसे पहले हम लेंथ ले लेंगे। यहाँ पर है बत्तीस इंच चौड़ाई, ठीक है। चौड़ाई है बत्तीस इंच यानी कि थर्टी टू इंचेस। और इस कपड़े की जो लंबाई है वो है छियालीस इंच यानी कि फोर्टी सिक्स इंचेस कंप्लीट, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे गाइस, इसकी शीट तैयार नहीं करेंगे, ठीक। तो गाइस आज हम बिना शीट वाला और बिना पाइपिंग वाला बैग बनाने वाले हैं। तो बहुत ही इजी ट्रिक है, वीडियो स्किप ना करें गाइस, बहुत ही जल्दी बन जाएगा और आप खुद से हैरान हो जाएंगे कि बहुत ही अच्छा आइडिया है, हम बना पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जिस साइड से थर्टी टू साइड है उस साइड से हमने जिप ले लेनी है उसकी लेंथ के अनुसार एक्स्ट्रा, ठीक है। तो बत्तीस इंच की साइड पे हम जिप जॉइंट कर लेंगे सीधे पे उल्टा रख के, सही है। तो सीधे पे उल्टा रख के मैंने जिप जॉइंट कर ली, यानी कि सीधी सीधी सिलाई है, आप जोड़ ही सकते हैं। तो गाइज प्रॉब्लम आती है उनको जो कि beginners होते हैं, तो सीधी सीधी सिलाई करके हमने सीधे पे उल्टा रख के जिप को जोड़ लिया है, ठीक है। उसके बाद ये पर्दे का कपड़ा जो था मैंने जोड़ लगा करके बराबर कर लिया है, और अगर आपका बराबर होगा तो आप आराम से बराबर बराबर ले सकते हैं। तो सीधा है और ये उल्टा है ऊपर वाला कपड़ा, ठीक है। और हमने उल्टी जिप ली है, तो सीधे पे उल्टा हमने कपड़ा रखा है और जिप भी रखी है उल्टी, और सीधी सिलाई फिर से कर लेनी है दूसरे पीस पर। और दूसरा पीस जो है गाइस वो दो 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 इंच या तीन इंच एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इस तरीके से हमने सिलाई कर ली है।
और दूसरी साइड भी सिलाई कर ली है, ठीक है। ये देखिए, सही। तो इस साइड से एक्स्ट्रा नहीं होना चाहिए, अगर आप एक्स्ट्रा कट करेंगे तो आपको दिक्कत आएगी, दोबारा कट करेंगे और फिर सिलाई करेंगे। जहाँ से आप देख रहे हैं ये येलो वाला कपड़ा जो है, पीला वाला कपड़ा एक्स्ट्रा हो रहा है, उस साइड से आपने दो या तीन इंच एक्स्ट्रा इसकी लेंथ के अनुसार लेना है। तो हमने जिप जॉइंट कर ली, अब हम इसको करेंगे सीधा, ठीक है। तो सीधा कर लिया, यहाँ पर आप देख रहे हैं बहुत ही इजी ट्रिक है गाइस, वीडियो स्किप ना करें, बहुत ही अच्छा बैग बनने वाला है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इस प्रकार से ये आ जाएगा। अब हमने इसमें टॉप स्टिच करनी है, ठीक है, और टॉप स्टिच करनी है दो, यानी कि डबल टॉप स्टिच करनी है। और मैंने इसकी शीट तैयार नहीं की है, सिर्फ दो कपड़े वो भी पर्दे के यूज़ किए हैं, डाउन साइड में भी ऊपर साइड में भी मैंने पर्दे का कपड़ा यूज़ किया है। तो हम दोनों साइड में टॉप स्टिच कर लेंगे। मैं एक साइड की आपको करके दिखाऊंगी गाइस, दूसरी साइड की आपने अपने आप से कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने टॉप स्टिच कर ली। आप मुझे INSTAGRAM, WhatsApp और FACEBOOK पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और यूट्यूब पर तो मैं आप, आप मुझे देख ही रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने टॉप स्टिच कर ली, डबल टॉप स्टिच कर ली, ठीक। तो दोनों साइड में हमने टॉप स्टिच कर लेनी है। यहाँ से खुला है, देखिए अभी मैंने इसको सिलाई नहीं किया है। तो जिस तरीके से मैं बना रही हूँ ना गाइस, बिल्कुल सेम तरीके से आप बनाइए, ठीक है। तो अब आप देख रहे हैं ये कपड़ा जो एक्स्ट्रा है इस साइड पे भी हमें सिलाई करनी है, कपड़े को पहले कट नहीं करना है गलती से भी, ठीक है। तो सीधी सीधी सिलाई है। अब दूसरी साइड में भी दोनों साइड पे हमें सिलाई कर लेनी है, देखिए इस साइड पे भी और इस साइड पे भी, दोनों साइड पे, ठीक है। सीधी सिलाई है बिल्कुल और एकदम फिट आ जाएगी अगर आपने कपड़े का नापा बराबर बराबर लिया है तो। डाउन साइड वाला दो साइड से एक्स्ट्रा रहेगा, दो साइड से सेम रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इस तरीके से मैंने सिलाई कर ली है, दोनों साइड पे सिलाई कर ली है, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है, पूरा क्लियर आपको दिख रहा है। अब इसके बाद ऐसे रखेंगे और एक रनर ऐड करेंगे सिर्फ अभी, बाद में हम दो रनर ऐड करेंगे। तो हमने रनर ऐड कर लिया। रनर ऐड करने के बाद इस तरीके से हमें सेंटर पॉइंट निकालना है। देखिए आउटसाइड वाला तो कपड़ा कट ही जाएगा, आराम से सेंटर पॉइंट ले सकते हैं, ठीक है। तो दूसरी साइड का भी हमने इसी प्रकार से सेंटर पॉइंट निकालना है। जिप को अच्छे से पकड़ना है, फिर सेंटर पॉइंट निकालना है। अगर आप टेढ़ा मेढ़ा करेंगे तो गड़बड़ होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इस तरीके से जो हमने सेंटर्स लिए थे उनको मैच करना है। तो सेंटर पर बिल्कुल जिप आनी चाहिए। जो हमने सेंटर कट किया है यानी कि टिक किया है कैंची से, तो सेंटर पर जिप आनी चाहिए और हमें पिनअप कर लेना है इसको, ठीक है। पिनअप करने के बाद यहाँ से पाँच इंच यानी कि फाइव इंच और यहाँ से साढ़े पाँच इंच यानी कि साढ़े फाइव पॉइंट फाइव इंचेस टिक करना है। आधे इंच का मार्जिन इसलिए है क्योंकि एक साइड से सिला हुआ है और एक साइड से खुला हुआ है।
ठीक है, तो five by five point five inches का हम बराबर बॉक्स बना लेंगे, चारों कॉर्नर पर टिक कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे भी सेम तरीके से मैंने टिक किया है और अब हमें कट कर लेना है, चारों कॉर्नर को टिक कर लेना है, कट कर लेना है। ठीक है, तो मैंने कट कर लिया। अब हम रनर को निकाल देंगे। रनर को निकालने के बाद गाइस यहाँ पर टिक करना है और यहाँ पर टिक करना है। बिना नापे के भी कर सकते हो आप। फिर इस तरीके से हमें फोल्ड करना है और इसमें सेंटर पॉइंट निकाल लेना है। ठीक है, ये देखिए बिल्कुल मैच करना है, कुछ भी इधर उधर नहीं होना चाहिए। अगर बैग सीधा रखना है, अच्छा बनाना है, फिटिंग अच्छी लानी है, तो आपको इन सब चीज़ों का ख्याल रखना होगा। तो यहाँ से भी हम लाइन डाल लेंगे, सेंटर पॉइंट हमने डबल फोल्ड करके निकाल लिया। इसके बाद 2.5 इंचेस सेंटर से हमने टिक करना है डाउन साइड में। ठीक है, और ऊपर साइड में भी हमने 2.5 इंचेस यानी कि ढाई ढाई इंच पर सारे टिक लगा लेने हैं। उसके बाद रेडीमेड स्ट्रैप ले ली है गाइज मैंने, उसकी लेंथ है बयालीस इंच। ठीक है, इससे ज़्यादा छोटी अच्छी भी नहीं लगेगी और फिट भी नहीं बैठेगी। इसके बाद हम हैंडल बाद में जोड़ेंगे, पहले ये किनारे किनारे की सिलाई कर लेंगे, क्योंकि हमने इसकी शीट तैयार नहीं की है तो जाहिर सी बात है ये जब हम हैंडल जोड़ेंगे तो इधर उधर खसक जाएगा कपड़ा। तो पहले हम इसके कॉर्नर्स की सिलाई कर लेंगे किनारे किनारे, तो चारों कॉर्नर की कर लेंगे, एक कॉर्नर की मैंने आपको करके दिखाई है। ठीक है, इसके बाद जो टिक्किए हैं, टिक के बाद आधे इंच की दूरी से हमें इस प्रकार से सिलाई करनी है हैंडल्स की, ठीक, उल्टा रख के। ये देखिए, फिर इसको पलट करके सीधी स्टिच कर देनी है। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे भी सीधा स्टिच कर देना है और डाउन साइड से ऊपर को जाएंगे। तो गाइज लाइक और शेयर करना और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, क्योंकि बहुत ही मेहनत से हम लोग आपके लिए वीडियोस तैयार करते हैं गाइज। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इस तरीके से हमें हैंडल्स को सिल लेना है। दोनों साइड के हैंडल्स को हम डाउन साइड से ऊपर को सिलें तो झोल नहीं आएगी। ठीक है, देखिए डाउन साइड से स्टार्ट किया मैंने, ऊपर को आ जाना है। ठीक है, फिर से डाउन साइड को जाना है, फिर सिलाई करना है। तो इसी प्रकार से दोनों हैंडल्स हमने जोड़ लेने हैं। अगर डाउन से सिलाई करेंगे तो कोई भी झोल नहीं आएगी। देखिए दोनों हैंडल मैंने सिल लिए हैं, दोनों हैंडल सिल लिए तो, और ये चारों कॉर्नर पर ऐसे किनारे किनारे सिलाई कर लिया। यहाँ आप देख सकते हैं मैं दिखा रही हूँ। दूसरा कॉर्नर भी मैंने सिल लिया था हैंडल जोड़ने से पहले ही। और ये देखिए तीसरा कॉर्नर, किनारे किनारे सीधी सीधी सिलाई है गाइस, बहुत ही इजी ट्रिक है।
तो आप बिल्कुल भी वीडियो स्किप ना करें, बहुत ही अच्छा बैग बनने वाला है। यहाँ पर आप देख रहे हैं इस तरीके से। अब हमें इसमें दो रनर ऐड करने हैं, यानी कि दो लॉक ऐड करने हैं, एक एक साइड से, दूसरा दूसरी साइड से। सेंटर पॉइंट्स को मैच करेंगे और जो सेंटर था जिप के पास बिल्कुल सेंटर पे आना चाहिए और किनारे किनारे सिलाई कर लेंगे, ठीक है। अभी मैंने कटिंग नहीं की है एक्स्ट्रा को, आपको भी नहीं करना है। सिलाई कर ली है मैंने, सिलाई करने के बाद कटिंग कर रही हूँ, ठीक है गाइस। ये देखिए स्टिच भी हो गई, कटिंग भी हो गई और मैंने फ्रंट साइड से सिलाई की है। आपने ये भी देखा, मैंने सीधी साइड से सिलाई की। अब हमने इसको पलट लेना है। पलटने के बाद बैक साइड से भी एक एक स्टिच करना है क्योंकि हमें इसमें पाइपिंग नहीं लगानी है। और ये इजीली सिल भी जाएगा क्योंकि हमने इसकी शीट तैयार नहीं की है, ठीक है। ये देखिए यहाँ शीट तैयार नहीं की है और ये इसमें सिर्फ दो कपड़े हैं, दोनों ही कटन के हैं। तो हमने बैक साइड से दोनों साइड पे सिलाई कर ली। सिलाई करने के बाद इस प्रकार से ये आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आ गया। दोनों साइड की आप फिनिशिंग देख सकते हैं, कोई पाइपिंग नहीं लगाई है मैंने इसमें। अब इसके बाद इस कॉर्नर को हम इस प्रकार से पकड़ेंगे और सिलाई करेंगे और चारों कॉर्नर को सेम तरीके से गाइस हमें पकड़ना है और सिलाई करना है। और फ्रंट साइड से यानी कि सीधी साइड से सिलाई करेंगे, क्योंकि जब हम सीधी साइड से सिलाई करेंगे, पलट के सिलाई करेंगे तो पाइपिंग लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। चारों कॉर्नर्स को मैंने सिल लिया है, सीधी सीधी सिलाई है गाइस। इसके बाद हमने इसको बैक साइड से भी सिलाई करना है, ठीक है। मैं अभी आपको एक साइड का करके भी दिखाऊंगी, तो दूसरी साइड पे भी, तीसरी साइड पे भी, चारों कॉर्नर पे सेम कर लेना। देखिए पहले हम फ्रंट साइड से सिलाई करेंगे, मैंने कर दी, फिर हम इसको बैक साइड से सिलाई करेंगे, ठीक है। तो वैसे ही चारों कॉर्नर में आपको सिलाई कर लेनी है गाइज। एक साइड का मैंने एक कॉर्नर का सिल के पूरा दिखा दिया है, देखिए दोनों साइड का पूरा सिल के दिखा दिया, ठीक है। तो वैसे ही हमें दो कोना, तीन कोना, तीन कोना और ये चार कोने, ठीक है, यानी कि चारों कॉर्नर को मैंने सिल लिया और फिर बैक साइड से स्टिच कर दी। कोई पाइपिंग की भी ज़रूरत नहीं पड़ी और ना ही मैंने इस बैग में शीट तैयार की है। तो अगर आपको शीट बनाने में प्रॉब्लम होती है, ज़्यादा बड़ी शीट नहीं तैयार कर सकते, तो आप ऐसे भी बैग बना सकते हैं, बट उसका कपड़ा जो है मोटा होना चाहिए और मजबूत होना चाहिए। कितनी अच्छी फिटिंग और कितनी अच्छी फिनिशिंग इस बैग की आ गई है। साइज भी मैं आपको क्लियर कर देती हूँ। फाइनल मेजरमेंट 18 इंचेस कंप्लीट आ रहा है गाइस सिलने के बाद, और यहाँ से आ रहा है 12 इंचेस।
ठीक? और जो हमने कट किया था उसके अनुसार इसकी ऊंचाई आई है 11 इंचेस कंप्लीट, ठीक है? तो बिग साइज़ का ये बैग तैयार हो गया है। आप इसको फोल्ड करके रख भी सकते हैं बैग में, क्योंकि हमने शीट तैयार नहीं की है। लाइक और शेयर करना ना भूलें, साथ ही कमेंट करना ना भूलें। यहाँ पे जो इसकी लेंथ आई है ट्वेल्व इंचेस आई है, बहुत सारे कपड़े इसमें आ गए हैं। फोल्ड करके अपने ट्रैवल बैग में डाल सकते हैं और बाद में एज ए ट्रैवल और एज ए स्टोरेज भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आई बटन में वीडियो शेयर कर दी है, साथ ही एंड स्क्रीन में वीडियो शेयर कर दी है। यहाँ से भी क्लिक करके आप मेरे चैनल की और भी वीडियोस देख सकते हैं गाइज। तो फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, आसान से आसान वीडियो के साथ। तब तक के लिए okay bye, thanks for watching, bye bye.